नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
चतरा लोकसभा चुनाव में स्थानीय सांसद प्रत्याशी की मांग को लेकर सरगर्मी तेज हो चुकी है। बता दें कि भारत के चतरा लोकसभा का एक ऐसा लोकसभा है जो केबीसी के सवाल में भी आ चुका है। बता दें कि उन्नीस से आज तक चतरा लोकसभा में कोई भी स्थानीय प्रत्याशी सांसद के रूप में नहीं रहे हैं, जिसके कारण क्षेत्रवासियों को काफी कुछ सहना पड़ा है। इसी को देखते हुए चतरा लोकसभा के कई दिग्गज नेता, पंचायत के जनप्रतिनिधि, समाज सेवी के साथ साथ आम जनता ने भी स्थानीय प्रत्याशी को मांग करना चालू कर दिए हैं। लोगों ने नारे लगा रहे हैं कि अपनी मिट्टी अपनी वोट, बाहरी आए तो देंगे चोट। हम सभी की एक ही मांग, अब की बार स्थानीय उम्मीदवार। चतरा लोकसभा सीट उन्नीस ईस्वी में अस्तित्व में आया। इस सीट के अस्तित्व में आने के बाद साल 2019 तक कुछ 16 बार लोकसभा के चुनाव हुए और इन 16 बार में जिस भी पार्टी के सांसद निर्वाचित हुए वह सब के सब बाहरी ही थे। यह क्षेत्र के लिए दुर्भाग्यपूर्ण विषय है। उन्होंने यह अभी कहा कि चतरा लोकसभा क्षेत्र में स्थानीय निवासी सांसद न हो, राष्ट्रीय स्तर पर सवाल बन चुका है, जो महानायक अमिताभ बच्चन द्वारा कौन बनेगा करोड़पति टीवी चैनल पर पूछा गया था। श्री सूरज ने कहा कि आगामी तीन मार्च को पांकी सिंचाई विभाग के मैदान में चतरा लोकसभा स्तरीय स्थानीय उम्मीदवार को लेकर रायशुमारी महासम्मेलन जुटान कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इस महासम्मेलन में चतरा लोकसभा के विभिन्न जगहों से लोग उपस्थित होंगे। स्थानीय उम्मीदवार को प्रत्याशी बनाने की मांग उठाई जाएगी। जब तक स्थानीय सांसद निर्वाचित नहीं होंगे तब तक चतरा का समुचित विकास नहीं हो पाएगा। बिहार यूपी के रहने वाले लोग चतरा को चारागाह बना दिए हैं। इस बार बाहरी उम्मीदवार को जमकर विरोध किया जाएगा। बता दें कि पूरे भारत में साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। देश के अलग अलग राज्यों की तरह ही झारखंड में भी अब इसकी शुरुआत तेज हो गई है।
सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव होना है और चतरा लोकसभा का जो इतिहास हम लोग देखते हैं उसमें यही देखते हैं, हमेशा से बाहर से लोग उम्मीदवार आते हैं और जीत के चले जाते हैं। कभी जो है बंगाल से लोग आते हैं, कभी बिहार से लोग आते हैं, कभी कोई यूपी से लोग आते हैं। हो सकता है इसे बाहर से और लोग भी आ जाए। तो हम लोगों के जो चतरा लोकसभा पर जो एक कलंक जो लगा हुआ है कि यहाँ पर जो है आज तक कोई सांसद नहीं बने हैं, तो हम लोगों का एक मांग है कि इस बार जो है सत्रहवीं लोकसभा में चतरा लोकसभा के अंदर जो जो यहाँ का भूमिपुत्र है वो यहाँ के लोग जो है सांसद बनकर जाएं, ताकि उनको जो है पता है कि चतरा लोकसभा के अंदर में कौन आदमी किस तरह के लोग हैं, यहाँ का भौगोलिक स्थिति क्या है, यहाँ की भाषा क्या है, उनको प्रत्येक बात की जानकारी है। तो इस बार जो है हम लोगों का मांग है कि यहाँ का उम्मीदवार जो हो, सांसद जो हो, इस बार जो है लोकल हो, स्थानीय हो, जिसके लिए हम लोग सिंचाई विभाग के मैदान में तीन मार्च को जनता के बीच में जाएंगे और वहाँ उनसे रायशुमारी करेंगे, जिसका नाम हम लोगों ने दिया है राय शुमारी महासम्मेलन के माध्यम से, जिसमें कि लाखों लोग इस कार्यक्रम में शामिल होंगे और उनकी राय को हम लोग जानेंगे और तय करेंगे कि हम लोग का स्थानीय सांसद यहाँ पर हो।
We Time News के लिए पलामू से संजीव कुमार प्रजापति की रिपोर्ट।